हालो गाइज वेलकम टू माई चैनल प्रीती गंधा मैं गंधाली जोशी आप सभी का मेरी चैनल पर दिल से स्वागत है तो आज का मेरा पहला व्लॉग जो होने वाला है वह मम्मी के सर्जरी के बारे में उसको एंडोमेट्रियोसिस की तकलिफ हो रही थी एंडोमेट्रियोसि उसकी तकलिफ बढ़ने ही लगी थी, so finally we decided to go for surgery और उसके साथ साथ ही उसको हानिय का भी प्रॉब्लम है तो दो major surgeries at a time होने वाली है आज अभी हम एडमिट करने जाने वाल है उसको मम्मी के जो सर्जरी होने वाली है वो मुंबई के जाने माने अस्पताल में होने वाली है त तो इसलिए मैंने सोचा कि यह व्लॉग फैमिली व्लॉग हो जाएगा तो आप वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए तो चलिए देखते हैं कैसा रहता है यह सब मुंबई में इतने साल रहने के बावजूद होस्पिटल में जाते वक्त पहली बार ममी मेट्रो में बेटी दी लुक एट हर हैपिनेस यह रहा कोकिला बें दिरुबई हमबानी होस्पिटल आपने न्यूज में वगरा कही ना की देखा ही होगा क्योंकि बहुत ही ज्यादा फीमस होस्पिटल है यह सेलिबरिटीज का वगरा ट्रीटमेंट यही पर चलता है सेक्यूरेटी की अच्छे खासी चेकिंग होती है यहाँ पर पास होगा तो यह एंटरी मिलेगी है ऐसी किसी को नहीं हुसने देंगे और अंदर जाने के बाद ओमाइगाद इट लुक्स लाइक एन एरपोर्ट कितना बड़ा और फ्यूटिफुल सा होस्पिटल है यह उप्रेशन के एक दिन पहले लिक्विड डाइट होता है तो अभी मम में नीमबू पानी पी यह दिन बर से बिचारी ने कुछ नहीं खाया और एडमिशन का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है पापा एडमिट करने का पूरा प्रोसेस कर रहे है और हम यहां पर बैटके मजे ले रहे हैं इसी के ठंडी ठंडी हवा की और मुझे एक्चली जाना भी है जल्दी क्योंकि मेरे पास चाबी है घर की और भाई आने वाला है हॉस्पिटल में डिरेक्शन कुछ इस तरह से लिखे हुए है नीचे तो चलते चलते आपको पता चल जाएगा नीचे की प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद हम उपर पेशन के रूम में आ गए और यहां पे बीपी सुगर जो भी नॉर्मल बेसिक टेस्ट होते हैं वो सब कर लिए गए उपरिशन के पहले दिन करते ही है और मम्मी को एक पैन पहना दिया उसके आईडी के साथ और अब ही फॉर्म अगरा भरके ले रही है सिस्टर इसमें बहुत टाइम जाता है तो यह सब करने के बाद मैं घर चली गई बापस तो अव भी मंमी को लेके जा रहे हैं और 10 पूजे का अगरा टाइम बला था नहीं पहुची ही नहीं कि उसको लेके ही जा है स्माइलली सर्जरी के लिए लेके जाते वक्त ममी के पास मैं अक्के लिए थी क्योंकि रेड़ पास मेरे पास था और रेड़ पास वाला एक ही पेशन के साथ रोख सकता है surgery के time पर surgery pass भी देते हैं जितने time surgery चलेगी उस time के लिए और यहाँ पे waiting area है जब patient की surgery चल रही होती है तब सब लोग wait के वहाँ पर इंतसार करते हैं तो बहुत time सी surgery चल रही थी two surgeries थी तो मैं थोड़ी धेर के लिए यहाँ पर उपर आगे रूम में और आपको रूम भी दिखा देती हूं तो कुछ इतना बड़ा रूम है अभी बेड लेके गए है पेश्मेंट के साथ में तो बहुत जादा ही खाली लग रहा है और यहां पे ऑक्सिजिन का वगेरा प्रोविजिन किया हुआ है और मैं पहले से वही सोच रही थी ऐसा पूरा बच्चो वाला क्यों लग रहा है रूम तो गाइनकलोजी वाड होने की वज़े से यहां पे ऐसे कार्टून के वगेरा पड़दे लेगे हुए है और आपको दिखाती हूँ बाहर का नजरा ओ माइगोड डूक अट दिस ऐसे ब्यूरिफूल सा व्यू आता है पूरे मुंबई का और अभी बादल बादल भी चाय हुए है तो बहुत ही अच्छा नजरा खूप सूरत सा नजरा है और यहां पे एक जो रेड पास वाला रहता है पेशन के साथ रुकने वाला उसके लिए सोफा है एक छोटा सा फ्रिंच प्रोवाइड किया है साथ में पेशन का खाना तो होस्पिटल ही प्रोवाइड करता है और बाहर का हमारे लिए लाना लावड भी नहीं है वैसे तो लेकिन अगर फिर भी आपको कुछ रखना होगा तो और एक छोटा सा टीवी प्रोवाइड किया हुआ है आपके एंटेटेंट्मेंट के लिए और यहां पे एक ऐसे किचिन कैबिनेट की तरह स्पेस है चलो लगे हां तो आपको वाश्रूम भी देगा देती हूं यह कुछ इस तरह से बहुत बड़ा सा मेर प्रोवाइड किया है हाई मुझे बहुत दर से नहीं लेखा न तो यहां पर इमर्जन सी बटन भी दिया हुआ है वह मुझे सबसे जबा पसंदा है पेशेंट अंदर होगा और कुछ प्रॉब्लम आगी तो बस इसको कीचना है नॉर्सिस इमेरियेटली आ जाएगी और अगर पेशेंट नहा सकता है भी तो उसे साब से खड़ा रहना बैटना उटना उसके लिए यह राट दिया हुआ है और मम्मी की सर्जरी ओमाइगाट छे घंटे से जादा हो गए थे और अभी भी उसको आप्रेशन थेटर से बाहर नहीं ला पर यह है आई का उपरेशन के बाद का पहला वह क्योंकि डॉक्टर्स और विजियो तरफेस्ट ने उसको जबरदस्ती चलाने के लिए बोला था क्योंकि ऑपरेशन के बाद कई बार ऐसा होता है कि गास एक्यूमलेट हो जाए गास जमा होने के वज़े से उसका पीट फू इसलिए नहीं किया क्योंकि देखने के लायक नहीं होता है फिर ऑक्सिजन लगाया होता है ड्रिप चल रहा होता है हाथ में यह सलाइन वो सब इसलिए आज शायद दिशाज मिले मम्मी को लेकिन मेरा कुछ काम है वो करके हम होस्पिटल जाने वाले मुझे जाना है जू तो जू से अंधेरी वे नजदीक है तो अभी हम जा रहे है एक प्रडक्शन हाउस में और यहां पे है यह देखिए अमिता बच्चन जी का पुराना दिशाज देखिए अधा लेकिन हमारा मेडिक लेम का काम बाकी था तो उस इंतजार में हम थे और मम्मी एकसाइटमेंट में कपड़े वबड़े चेंज करके रेड़ी होके बैड़ गे कैसे लग रहा है अब अच्छा लग रहा है हाँ दर्थ कम हो गया है तो डिस्टाज कब देंगे शायक आज देंगे थोड़ा सचल के दिखा मुझे तो अब मम्मी को दिया है सूप और जब से इसका सॉफ्ट डायेट पर शिफ्ट वाए डायेट तब से कुछ ना कुछ देते ही रहता है खाना देंगे नाश्टा देंगे शूप देंगे चाय देंगे कुछ ना कुछ चलता रहता है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वालिटी का हेल्दी डायेट होता है यह देखो होग का पीशेंट का होग का सच्छी के बाद मम्म कि पापा मेडीकलेम का और वो बिलिंग का देख रहे थे बहुत देर से ऊपर नहीं आया है मैंने सचा चलो जाके देखती हूं तो मेडीकलेम का डिफ्रेंस बहुत आ रहा था अमाउंट में तो इसलिए और काउंटर भी बंद होने को आया था तो हमने सुचा आज हम डिस्च ले लिया और हमारा जो मेडीकलेम का बहुत स्यादा डिफ्रेंस आ रहा था वो भी कम हो गया और मैं इसके साथ आपको यह कहना चाहूंगी कि जो हमारा होता है वो हमें ज़रूर मिलता है बस हमें ट्राय करना है गिब अप नहीं करना है देखो घर जाते-जाते मैंने आपक आई डिश्चाज के बाद तो हस्पिटल विजिट्स होती रहती है ड्रेसिंग के लिए चाहों दिखाने के लिए जाओ यह तो चलता ही रहता है लेकिन जब उसकी पत्ती निकल गई ड्रेसिंग की तो उसके बाद से घर में मैं बन गई ड्क्टर हाहा और तो सानीटाइज क पड़ता है बहुत प्रिकॉशन लेनी पड़ती है यह मतलब जो घर में हॉस्पिटल में जो चीजी यूज करते हैं वह हम करते हैं जैसे की जख्म क्लीन करने के लिए हॉस्पिटल में ज्याधा दर बिटाडन का इस्तमाल किया चाता है तो वह हमने लाया है और रोई चिपके तरह था और यह पाउडर अमेजिंग है मतलब अगर नॉर्मल भी कोई जख्म है ना तो उसके हीलिंग के लिए एंटिवेक्टरिल पाउडर है मैं नाम डिस्क्रिप्शन में दे दूंगे आपको तो यह बहुत ही अच्छा पाउडर है तो अब बगवां की कृपा से सब यह पर नीचे नहीं बैठ सकते लॉंग जर्नी अवोइड करने पड़ेगी यह बेल्ट हमेशा पहनना पड़ेगा तो पर सब्सक्राइब किया अगर पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल एकन प्रेस कीजिए तक आप आपको नए वीडियो का अपडेट मिल सके जल्दी मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रगए